हाई स्टूडेंस मैं सोन्या हूं विद्या गुरू से स्टार्ट करेंगे वुकाबलरी का एक और सेशन क्विज की फॉर्म में वुकाबलरी है लिखा सिरफ बैंक प्यों एसे सीजियर लेवल है बट आप लोग जानते हैं इंग्लिज जो होता है वो कॉमन रहता है और मुद् सेशन होगा आपका कोई भी competitive exam होगा उसमें help करेगा ही करेगा start करेंगे questions अच्छे हैं words अच्छे हैं हर बार बोलती हूं बट आपको words का थोड़ा सा intro देना जरूरी होता है कि प्रिवारिकेट या rendition जिसे words हम पढ़ेंगे words का level ठीक ठाक है आप bank PO और CGL के exam में इने expect कर सक event videos हम लोग बनाते हैं उनका notification आपके पास आएगा notification सिरफ subscribe students के पाता है start करते हैं पहले word से idiosyncratic बहुत मुश्किल word नहीं है idiosyncratic बहुत मुश्किल word बिल्कुल भी नहीं है असान सा ही है rather तो idiosyncratic word का मतलब क्या है सुनिए idiosyncratic मतलब है peculiar मतलब क्या है peculiar आपको quiz की form में इसलिए पढ़ा रही हूं क्योंकि exam में जब आपके पास words आएंगे तो उसमें आपको options में से choose करना मतलब peculiar है अगर आपको peculiar समझ में नहीं आता है तो meaning हिंदी में बता देती हूं आपको संकी होता है peculiar का meaning थोड़ा सा example से पढ़ने से contextually समझ जाएंगे word यहूज करना आ जाएगा क्योंकि word जातर problem यही होती है कि use नहीं करना आता समझ नहीं आता what's the usage of the word his methods of investigation were idiosyncratic but effective उसके investigation के method जो है वो idiosyncratic है वो peculiar है वो संकी है पर वो effective है but वो effective है that's idiosyncratic idiosyncratic का मतलब क्या है peculiar है याद रखिएगा तीन चार बार बोलिये याद होगा यह होगा idiosyncratic का मतलब peculiar होता है अगर आपको peculiar नहीं समझ में आता है तो संकी होता है और संकी का meaning आप जानते हैं किस context मे कह रही हूँ investigation कोई कर रहा है example से समझा रही थी उसकी investigation का method idiosyncratic है बट effective है effective है संकी है method तो क्या हुआ लेकिन effective है next word पढ़िए प्रिवारिकेट प्रिवारिकेट के लिए similar word होता है equivocate प्रिवारिकेट के लिए similar word होता है equivocate equivocate का मतलब क्या है डूप करना fabricate करना चल कपट करना लाए जूट बोलना तो जूट वाला जो sense है वो प्रिवारिकेट है equivocate है that means equivocate equivocate प्रिवारिकेट डूप, fabricate या फिर लाए example बढ़िए when Rian's mother started inquiring about his studies रियान की मदध्र ने start किया उसकी studies के बारे में inquire करना, He attempted to prevaricate her questions अब वो questions को देखी, कैसे rédu northern conditions को कैसे fanbook कर रहा है questions में कैसे fabricate कर रहा है छल लुकुपत कर रहा है छूट वाली बात हो रही है छूट बोल रहा है questions को attempt कर रहा है कैसे Prevaricate फोर्म है छल्कपट चल रहा है झुट चल रहा है तो रियान की alleine है, इंक्वायर कर रहा है क्लमे आपने बच्चे से उसकी study के बारे मता होए है बच्चा क्रा और और बच्च परिवारे केक चल कपट करना प्रिवारिकेट करना पेकुलियर है, संकी होता है पेकुलियर याद रखिएगा प्रिवारिकेट दूप, फबड़िकेट next word पढ़ता है, rendition rendition का मतलब होता है performance अभिनय देना प्रति पादन करना performance is the right word, rendition के लिए performance एक अच्छा word है rendition, performance होता है, अभी नहीं होता है singer's rendition of the song was quite different from the original track अब singer है, उसने rendition दिया song का उसने अलग तरह से present किया है उसने अलग तरह से perform किया है singer ने song को और original track से वो कैसा था quite different था, quite अलग था singer's rendition, singer का performance next है beguile beguile का similar word होता है enchant करना, enchant करना, mohna, mohit करना, sammohit करना तो वो enchant है, enchant करना, mohit करना, mohna याद रखिएगा, beguile, enchant beguile, enchant होता है Tom Sawyer was clever enough to beguile his friends into painting the fence for him story अगर आपको याद हो, बहुत सुनी है हमने यह story और बड़ा, बड़ा, बहुत ही मजे लेके हम यह लोग पढ़ते थे, सारे के सारे, तो Tom Sawyer है, एक friends को beguile करता है ऐसे mohit कर देता है, कि वो fence को, दिवार को, चार दिवारी को paint कर देते हैं, तो he was clever enough काम कर वा लिए किसी और से, Tom Sawyer ने, Tom Sawyer जो था, वो clever था इतना clever तो था, कि उसने friends को enchant कर लिया, beguile कर लिया और friends ने क्या किया, fence को, दिवार को, चार दिवारी को, दिवार को paint कर दिया, fence को paint कर दिया, next word ज़रा देखिए, erant है, erant next word क्या बताया मैंने, erant है, erant का मतलब होता है wayward, wayward क्या है, wayward, way, way, भटक रहा है, wayward है, भटक रहा है वेवर्ड है, भटक रहा है, याद रखिए, एरेंट, वेवर्ड है, भटकने वाला है, भटका हुआ है, एरेंट, the errant apprentice was given a warning because he was irregular at work, एक apprentice है, काम स्टार्ट कर रहा है, वो तो आता ही नहीं है, काम पर irregular है, तो हम उस एप्रेंटिस को क्या कह रहे हैं, हम उसे एरेंट कह रहे ह तो वेवर्ड होता है, एरेंट होता है, याद रखिएगा, वर्ड क्या बताया मैंने, एरेंट है, वेवर्ड है, वेवर्ड, the errant apprentice was given a warning because he was irregular at work, के जोल, के जोल is to persuade, के जोल is to persuade, बहलाना, फुसलाना, के जोल करना होता है, के जोल, पर्सुएट, कोक्त, के जोल, बहलाना, फुसलाना, the young girl really knew how to kejol her parents into buying her fancy toys, छोटी बच्ची है, छोटी लड़की है, यांग लड़की है, जानती है, parents को कैसे, convince करना है, parents को कैसे, उनको convince करना पड़ेगा, persuade करना पड़ेगा, बहलाना पड़ेगा, किस चीज के लिए, वो fancy toys खरीदना चाती है, और fancy toys खरी parents को कैसे करना है, convince, कैसे करना है, persuade, casual करना, persuade करना, बहलाना, फुसलाना, odious, odious, personality, offensive personality है, offensive meaning देता है, घिनोना देता है, meaning, जो बहुत घिनोना है, वो offensive है, वो odious है, Janice, odious personality, drove away the few friends that she had, personality कैसी है, Janice की, घिनोनी personality है, offensive personality है, इसलिए friends है, क्या उसके अब, नहीं, friends नहीं रहे, drove away the few friends that she had, odious personality, घिनोना है, offensive है, याद रखियेगा, odious घिनोना, next word है, taught, taught means tight, taught का मतलब tight होता है, टी से taught, टी से tight, taught tight, taught tight, सुनने में भी थोड़ा, similar-similar लगेगा, taught tight, meaning है, तना हुआ, now that the storm had passed her taught muscles, relaxed and she felt weak, storm चला गया, पास हो गया, और अब उसके जो tight muscles थे, relaxed and she felt weak, taught tight होता है, याद रखियेगा, next question, oleaginous is the word, oleaginous is the word, ध्यान रखिये, अच्छा वर्ड है oleaginous, oleaginous का मतलब होता है, rich in, covered with, producing oil, oily, तो oleaginous नाम में oil जैसी फील आ जाएगी, oleaginous oil, oleaginous oil, oleaginous oil, that is why answer क्या है, oily है, तेल गुण युक्त है, चिकना है, oily है, India has a vast market for windows of cereals and oleaginous grains, यह जो grains है, यह तेल युक्त grains है, तेल वाले है, चिकने है, oily grains है, तो India है, vast market है, जिसमें, जो, जो vendors है, for vendors of cereals, उस cereals की बात कर रहे है, हम लोग, यहाँ पर, अनाज की बात कर रहे है, तो India has a vast market for vendors of cereals and oily grains, next word है, moat, moat means, moat means spec, spec, बहुत छोटा है, बिलकुल bindu जैसा है, atom जैसा है, a tiny piece of a substance, that's moat, बहुत छोटा सा piece है, किसी चीज का, वो moat होता है, spec, जिसे का जाता है, particle, जिसे का जाता है, अगर आप particle समझते हूँ, अगर आप atom समझते हूँ, वो particle, वो atom जो होता है, type का, उसे हम क्या कहते है, हम उसे कहते है, spec, a moat of sand in the girl's shoe, irritated her until she stopped to wipe it away, sand, गिरी है, देखिये, कितनी गिरी है, बिलकुल थोडी सी है, बिलकुल थोडी सी है, धूली का कन, बिंदू, बहुत थोडी सी है, tiny piece of a substance, गिरी तो थोडी सी थी, a moat of sand in the girl's shoe, but सीधी बात है, गिर कर जाती है, शू के अंदर sand चाहे, वो थोडी सी भी हो, तो irritate करती है, similar thing is happening here, यह पर भी यही problem होई है, लड़की के साथ, जब तक उसने उसे साफ नहीं किया, wipe it away, साफ नहीं किया, अब तक वो irritated रही, start करते हैं, revision students, पहला word, idiosyncratic था, जिसका मतलब peculiar, या फिर संकी होता है, provaricate, equivocate होता है, जिसमें dupe करना, fabricate करना, चल कपट करना आता है, rendition का मतलब performance देना होता है, bigail का मतलब enchant करना होता है, किसी को mohit करना होता है, errant का मतलब भटकने वाला, या wavered होता है, कि जोल किसी को बहलाना, फुसलाना होता है, persuade करना होता है, odious offensive होता है, tot means tight होता है, oliginous का मतलब oily होता है, और moat का मतलब बहुत थोड़ा, बहुत कम spec होता है, wrap up कर रहे हैं, thank you so much.